हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल major Target पर। तो दोस्तों आज हम लोग लेके आए class 10 के physics का काफ़ी महत्वपूर्ण भौतिक राशि के सभी महत्वपूर्ण एसआई मात्रक को देखेंगे जो आपके बोर्ड परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में जितने भी एसआई मात्रक पूछे जाएंगे ना, तो आपका इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं रहेगा। अगर इस वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक बिना स्किप किए एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से याद कर लेते हैं ना, तो आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में जितने भी भौतिक राशि के एसआई यूनिट पूछे जाते हैं ना, आपसे एक भी एसआई यूनिट नहीं छूटेगा, ये मेरा गारंटी है। और दोस्तों एसआई यूनिट से संबंधित यहाँ पे हम लोग जो है ना 25 मोस्ट इंपोर्टेंट है वस्तुनिष्ठ objective questions को सिलेक्ट किए जो आपके बोर्ड परीक्षा के लिए रामबाण साबित हो सकता है। तो फ्रेंड्स बराबर से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं यहाँ पे आज के पहले नंबर प्रश्न से। तो देखिएगा यहाँ पे आज का पहला प्रश्न क्या कराए कि विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ जूल और ऑप्शन बी है डाइऑप्टर और ऑप्शन सी है मीटर और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ वाट। तो दोस्तों विद्युत शक्ति का जो एसआई मात्रक होता है ना वाट होता है। इलेक्ट्रिक पावर का एसआई मात्रक क्या होता है, वाट होता है। इसे आप लोग को याद रखना है। और दोस्तों वाट को जो है ना आप लोग डब्ल्यू से दिखाते हैं, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे दो नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि विद्युत प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक क्या होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऑप्शन ए में आपका दिया ओम या फिर ओम मीटर और ऑप्शन सी है ओम प्रति मीटर और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों विद्युत प्रतिरोधकता का जो एसआई मात्रक होता है ना ओम मीटर होता है, इसे आप लोग को याद रखना है। विद्युत प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक क्या होता है, ओम मीटर होता है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तीन नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। देखिएगा तीन नंबर प्रश्न क्या करा है कि विद्युतीय कार्य का व्यावसायिक मात्रक है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ किलोवाट और ऑप्शन बी है किलो घंटा और ऑप्शन सी है जूल और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है वोल्ट। तो दोस्तों विद्युतीय कार्य का जो व्यावसायिक मात्रक होता है ना किलोवाट घंटा होता है, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे चार नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि विद्युत धारा का मात्रक होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऑप्शन ए में आपका दिया एम्पियर और ऑप्शन बी में आपका दिया हुआ कुलाम प्रति सेकेंड और ऑप्शन सी है वोल्ट और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है ए और बी दोनों। तो दोस्तों आप लोगों को पता होगा जो इलेक्ट्रिक करंट होता है ना उसका ऐसे मात्रक क्या होता है, एम्पियर भी होता है और आपका कुलाम प्रति सेकंड भी होता है। तो दोस्तों आप लोगों को जनरली तो पता होगा ही विद्युत धारा का ऐसे मात्रक क्या होता है, एम्पियर होता है। और दोस्तों ये कुलाम प्रति सेकंड कैसे होता है आप लोग को बता देते हैं। जैसे कि आप लोग को पता होगा दोस्तों क्यू बराबर क्या होता है, I T होता है, ठीक है। आवेश जो होता है ना विद्युत धारा और आपका समय के गुणा गुणनफल के बराबर होता है। तो यहाँ पे हमको किसका जरूरत है, आई का जरूरत है, यानी कि यहाँ पे हम लोग आई बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, क्यू बटे टी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, क्यू बटे टी। तो यहाँ पे आप लोगों को पता होगा जो क्यू होता है ना कुलम होता है। दोस्तों कि यहाँ पे क्यू यानी कि आवेश का ऐसे मात्रक क्या होता है, कुलम होता है। और दोस्तों टी यानी कि टाइम का ऐसे मात्रक क्या होता है, सेकंड होता है। तो यहाँ पे विद्युत धारा का ऐसे मात्रक निकल के आया ना कुलाम प्रति सेकंड, तो इससे हम लोग ये कह सकते हैं कि विद्युत धारा का ऐसे मात्रक एम्पियर भी होता है और इसके साथ साथ कुलाम प्रति सेकंड भी होता है। यानी कि यहाँ पे ऑप्शन डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पांच नंबर प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो फ्रेंड्स इसमें हम लोग physics के काफ़ी महत्वपूर्ण S.I Unit को देख रहे हैं जो आपके बोर्ड परीक्षा में ये 25 परसेंट में से जो है ना बहुत सारे प्रश्न इसी वीडियो से रहेगा। अगर S.I Unit से जितने भी सारे ऑब्जेक्टिव टाइम में प्रश्न पूछे जाएंगे ना तो आपसे एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा, ये मेरा गारंटी है। और दोस्तों ये पच्चीस प्रश्न में से अगर आपको जो भी प्रश्न अगर याद ना हो ना तो प्लीज़ उस प्रश्न को अपने नोटबुक में नोट करके उसे जरूर याद कर लीजिएगा। तो आइए देखते हैं यहाँ पे पाँच नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या कराए कि विशिष्ट चालकता का मात्रक होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऑप्शन ए में आपका दिया ओम और ऑप्शन बी ओम मीटर और ऑप्शन सी प्रति ओम मीटर और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ इनमें से सभी। तो दोस्तों विशिष्ट चालकता का जो S.I मात्रक होता है ना प्रति ओम मीटर होता है, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे छह नंबर प्रश्न क्या कराए कि एक कैलोरी बराबर होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है और काफी बार आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा भी जा चुका है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया फोर पॉइंट टू जूल और ऑप्शन बी है टू पॉइंट फोर जूल और ऑप्शन सी है फाइव पॉइंट फाइव जूल और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है थ्री पॉइंट फोर जूल। तो दोस्तों एक कैलोरी जो बराबर होता है ना ये आपका फोर पॉइंट टू जूल के बराबर होता है, इसे आप लोग को याद रखना है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों एक प्रश्न ये पूछे जाते हैं कि एक जूल जो है ना कितने कैलोरी के बराबर होता है। तो दोस्तों एक जूल जो होता है ना ये जीरो दशमलव दो तीन एट कैलोरी के बराबर होता है, यानी कि इसे हम लोग कह सकते हैं एक जूल किसके कितना कैलोरी के बराबर होता है, zero point two three eight calorie के बराबर होता है, इसे आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो देखिए यहाँ पे सात नंबर प्रश्न क्या करा है कि किलोवाट घंटा मात्रक होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऑप्शन ए में आपका दिया विद्युत शक्ति का और ऑप्शन बी में आपका दिया विद्युत धारा का और ऑप्शन सी है विद्युत ऊर्जा का और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है इनमें से सभी का। तो दोस्तों यहाँ पे किलोवाट घंटा जो मात्रक होगा ना विद्युत ऊर्जा का होगा, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों एक किलोवाट घंटा जो बराबर होता है ना आपका थ्री पॉइंट सिक्स गुना दस के पावर छः जूल के बराबर होता है, इसे आप लोग को याद रखना है। एक के डब्ल्यू एच किसके बराबर होता है, थ्री पॉइंट सिक्स गुना दस के पावर छः जूल के बराबर होता है, इसे आप लोग को याद रखना है। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे आठ नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि किलोवाट घंटा मात्रक होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। वही प्रश्न है ऑप्शन ए में आपका दिया विद्युत शक्ति का या फिर विद्युत धारा का और ऑप्शन सी विद्युत ऊर्जा का और ऑप्शन डी में आपका दिया इनमें से सभी। तो दोस्तों विद्युत किलो घंटा मात्रक जो होता है ना किसका होता है, विद्युत ऊर्जा का होता है, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये प्रश्न जो है ना मिस्टेक से टाइप हो गया, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न।
तो देखिए यहाँ पे नौ नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो देखिएगा क्या करा है कि ध्यानपूर्वक देखना है इसको भी कि घरों में विद्युत ऊर्जा का खर्च को मापा जाता है। तो दोस्तों एम्पियर में मापा जाता है या फिर वोल्ट में मापा जाता है और ऑप्शन सी में आपका दिया किलोवाट में और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है किलो घंटा में। तो दोस्तों घरों में विद्युत ऊर्जा को जो खर्च को मापा जाता है ना, किसमें मापा जाता है? तो दोस्तों किलोवाट घंटा में मापा जाता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न जो काफी महत्वपूर्ण है। तो देखिएगा दस नंबर प्रश्न क्या करा है कि चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऑप्शन ए में आपका दिया वेबर और ऑप्शन बी है टेस्ला और ऑप्शन सी में आपका दिया न्यूटन और ऑप्शन डी में आपका दिया वो वाट। तो दोस्तों चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का जो ऐसा मात्रक होता है ना टेस्ला होता है, इसे आप लोग को याद रखना है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे ग्यारह नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या कराए कि चुंबकीय फ्लक्स का ऐसा ही मात्रक क्या होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऑप्शन ए में आपका दिया टेस्ला या फिर वेबर, और ऑप्शन सी में आपका दिया एम्पियर और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है वाट। तो दोस्तों चुंबकीय फ्लक्स का जो ऐसे मात्रक होता है ना वेबर होता है, इसे आप लोग को याद रखना है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा। ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है और काफी बार आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा जा चुका है। तो दोस्तों इस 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 वीडियो में हम लोग काफी महत्वपूर्ण काफी महत्वपूर्ण मोस्ट इंपोर्टेंट है पच्चीस ऐसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को कवर कर रहे हैं जो आपके फाइनल मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में ये पच्चीस परसेंट में से बहुत सारे परसेंट जो है ना हूबहू देखने को मिलेगा। और S I unit से संबंधित जितने, जितने भी सारे ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाएंगे ना इससे बाहर आपका एक भी प्रश्न नहीं रहेगा, इसीलिए एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से कंसंट्रेट होकर ध्यानपूर्वक याद कर लेना है। और दोस्तों ये पच्चीस परसेंट में से अगर आपको जो भी प्रश्न अगर याद ना हो ना तो उस प्रश्न को अपने नोटबुक में नोट करके उसे जरूर याद कर लीजिएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे बारह नंबर प्रश्न को देखिएगा ध्यानपूर्वक क्या कराए कि एक एम्पियर बराबर होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ एक वोल्ट प्रति सेकंड या फिर एक कूलम प्रति सेकंड और ऑप्शन सी में आपका दिया एक वोल्ट प्रति मीटर और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ एक कूलम प्रति वोल्ट। तो दोस्तों एक एम्पियर आप लोगों को बता देते हैं दोस्तों क्यू बराबर क्या होता है आपका I T होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमको किसका काम है, विद्युत धारा का काम है, यानी कि आई का काम है। तो दोस्तों आई बराबर क्या हो जाएगा, क्यू अपॉन टी हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये आपका क्यू जो होता है ना यानी कि आवेश होता है, आवेश का ऐसे मतलब क्या होता है, कूलम होता है, टी यानी कि सेकंड, इसका ऐसा मतलब क्या होगा, सेकंड हो जाएगा। तो एक एम्पियर किसके बराबर होगा, एक कूलम प्रति सेकंड के बराबर होगा, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल से उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तेरह नंबर प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिएगा क्या करा है कि इलेक्ट्रॉन वोल्ट मात्रक है। तो दोस्तों ईवी जिसे हम लोग शॉर्ट में कहते हैं, तो दोस्तों इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो मात्रक होता है किसका होता है, ऑप्शन ए में आपका दिया विद्युत धारा का और ऑप्शन बी ऊर्जा का या फिर समय का और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है दूरी का। तो दोस्तों ईवी यानी कि इलेक्ट्रिक वोल्ट तो मात्रक होता है ना ऊर्जा का होता है, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे चौदह नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि एक वोल्ट जो है ना किसके बराबर होता है वही आप लोग को बतलाना है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया एक जूल प्रति सेकेंड या फिर एक वाट, और ऑप्शन सी में आपका दिया एक जूल प्रति कुलाम, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ एक कुलाम प्रति जूल। तो दोस्तों एक वोल्ट, तो दोस्तों आप लोग शॉर्टकट के थ्रू से बताते हैं, जैसे कि डब्ल्यू बराबर जो होता है आपका फॉर्मूला क्या होता है, वी क्यू होता है। क्या होता है, वी क्यू। और दोस्तों यहाँ पे आपको भी निकालना है तो भी बराबर क्या हो जाएगा आपका डब्ल्यू आई क्यू हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों ये डब्ल्यू यानी कि इसका ऐसा मात्रक क्या होता है, विद्युत शक्ति का ऐसा मात्रक क्या होता है, जूल होता है। तो दोस्तों यानी कि ये वाट होता है। दोस्तों वाट का ऐसा मात्रक क्या होता है, जूल होता है, इसे आप लोग को याद रखना है। और दोस्तों ये कुलम यानी कि क्यू कुलम जिसे हम लोग कहते हैं, आवेश का ऐसा मात्रक क्या होता है, कुलम होता है। यानी कि हम लोग कह सकते हैं एक वोल्ट जो बराबर होगा ना जूल प्रति कुलाम के बराबर होगा, एक जूल प्रति कुलाम के बराबर होगा। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर, यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, एक जूल प्रति कुलाम। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पंद्रह नंबर प्रश्न को देखिएगा ध्यानपूर्वक क्या कराए कि एक वाट बराबर होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ एक जूल प्रति सेकेंड या फिर एक वाट गुणा कुलाम या फिर एक जूल प्रति कुलाम, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ एक कुलाम प्रति जूल। तो दोस्तों एक वाट जो बराबर होता है ना किसके बराबर होता है, दोस्तों एक वाट जो बराबर होता है ना एक जूल प्रति सेकंड के बराबर होता है। यानी कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों एक, एक वाट किसके बराबर होगा, एक जूल प्रति सेकंड के बराबर होगा। कैसे बराबर होगा आप लोग एक फॉर्मूला के थ्रू से बताते हैं। तो दोस्तों विद्युत यहाँ पे जो है ना देखिएगा P बराबर फॉर्मूला क्या होता है आपका डब्ल्यू आई टी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमको क्या निकालना है, एक वाट निकालना है। तो दोस्तों ये आपका P यानी कि विद्युत शक्ति का ऐसा मतलब क्या होता है, वाट होता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक वाट बराबर जो हो जाएगा ना आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे कार्य का ऐसा मतलब क्या होता है, जूल होता है। और दोस्तों टी यानी कि टाइम, ऐसा ऐसा मात्रक क्या होता है, समय का ऐसा मतलब क्या होता है, सेकंड होता है। यानी कि इसे हम लोग कह सकते हैं जो एक वाट बराबर होगा ना जूल प्रति सेकंड के बराबर होगा। यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सोलह नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या कराए कि एक एच पी बराबर होता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं अश्व शक्ति भी कहते हैं, या फिर इसे हम लोग हॉर्स पावर भी कह सकते हैं। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ सात सौ छियालीस वोल्ट या फिर सात सौ छियालीस कूलम, और ऑप्शन सी में आपका दिया हुआ सात सौ छियासी वाट, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है सात सौ छियालीस वाट। तो दोस्तों एक एच पी यानी कि एक अश्व शक्ति जो बराबर होता है ना आपका सात सौ छियालीस वाट के बराबर होता है। यानी कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों विद्युत शक्ति का ऐसा मतलब क्या होता है, वाट होता है। अब चले फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न को देखिएगा। देखिए यहाँ पे क्या करा है कि आवर्धन का ऐसा ही मात्रक है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऑप्शन ए में आपका दिया मीटर, और ऑप्शन बी है प्रति मीटर या फिर जूल, और ऑप्शन ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आवर्धन का जो है ना कोई भी ऐसा ही मात्रक नहीं होता है, यानी कि यूनिटलेस होता है, जिसे हम लोग मात्रक विभिन्न विहीन भी कहते हैं। तो दोस्तों आवर्धन का कोई ऐसा मात्रक नहीं होता है। तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है और काफी बार आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा भी जा चुका है। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अठारह नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या कराए कि विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रक क्या है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऑप्शन ए में आपका दिया एक वाट या फिर वाट प्रति घंटा, और ऑप्शन सी है यूनिट, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों विद्युत ऊर्जा का जो व्यापारिक मात्रक होता है ना, यूनिट होता है, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे उन्नीस नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि लेंस की क्षमता का मात्रक होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऑप्शन ए में आपका दिया वाट या फिर ऑप्शन बी में आपका दिया हुआ जूल और ऑप्शन सी में आपका दिया हुआ डाइऑप्टर और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ मीटर। तो दोस्तों लेंस की क्षमता का जो प्रचलित ऐसा मात्रक होता है ना डाइऑप्टर होता है, जिसे हम लोग डी से सूचित करते हैं। डायोप्टर को हम लोग किससे दिखाते हैं, कैपिटल डी से दिखाते हैं, इसे आप लोग को याद रखना है। और दोस्तों लेंस की क्षमता का और भी अन्य मात्रक होता है, जैसे आपका प्रति मीटर हो गया या फिर मीटर इनवर्स हो गया, ठीक है। और जो लेंस की क्षमता का प्रचलित ऐसा मात्रक क्या होता है, डायोप्टर होता है। साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे बीस नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। तो देखिएगा क्या करा है कि अपवर्तनांक का एसआई मात्रक क्या होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऑप्शन ए में आपका दिया मीटर और ऑप्शन बी है सेकंड और ऑप्शन सी में आपका दिया एम्पियर और ऑप्शन डी में आपका दिया इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों अपवर्तनांक का भी जो है ना कोई ऐसा मात्रक नहीं होता, यानी कि ये मात्रक विहीन राशि है। यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। अब आइए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे इक्कीस नंबर प्रश्न क्या करा है कि प्रकाश का वेग का एसआई मात्रक होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऑप्शन ए में आपका दिया मीटर या फिर सेकेंड और ऑप्शन सी एम्पियर और ऑप्शन डी में आपका दिया मीटर प्रति सेकंड। तो दोस्तों प्रकाश का वेग का जो एसआई मात्रक होता है ना मीटर प्रति सेकंड होता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और दोस्तों प्रकाश की चाल जो होता है ना सबसे अधिक किसमें होता है, निर्वात या शून्य में होता, होता है। कितना होता है, तीन गुना दस के पावर आठ मीटर प्रति सेकंड होता है। इसे आप लोग को साथ में याद रखना, ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है और काफी बार आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा भी जा चुका है। और दोस्तों त्वरण का जो ऐसा मात्रक होता है ना मीटर प्रति सेकंड होता, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है, इसे आप लोग को याद रखना है। त्वरण का ऐसा मात्रक क्या होगा, मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होगा। और दोस्तों प्रकाश का वेग का ऐसे मात्रक क्या होगा, मीटर प्रति सेकंड होगा। या फिर आप लोग हमें आप लोग कह सकते हैं कि जो वेग होता है ना इसका ऐसा मात्रक क्या होता है, मीटर प्रति सेकंड भी होता है। अब चलिए फ्रेंड्स देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो देखिए यहाँ पे बाईस नंबर प्रश्न क्या करा है कि विद्युत आवेश का एसआई मात्रक होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऑप्शन ए में आपका दिया वोल्ट या फिर कूलम और ऑप्शन सी में आपका दिया ओम और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ एम्पियर। तो दोस्तों विद्युत आवेश यानी कि इलेक्ट्रिक चार्ज का जो एसआई मात्रक होता है ना कूलम होता है, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तेईस नंबर प्रश्न क्या करा है कि विभवांतर का एसआई मात्रक होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऑप्शन ए में आपका दिया वोल्ट या फिर कूलम और ऑप्शन सी में आपका दिया ओम और ऑप्शन डी में आपका दिया एम्पियर। तो दोस्तों विभवांतर का जो एसआई मात्रक होता है ना वोल्ट होता है और इसके साथ साथ विभव का भी एसआई मात्रक क्या होता है, वोल्ट होता है। और विद्युत वाहक बल का भी एसआई मात्रक क्या होता है, वोल्ट होता है। साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे चौबीस नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि प्रतिरोध का ऐसा मात्रक होता है, मोस्ट इंपोर्टेंट ऑप्शन ए में आपका दिया वोल्ट या फिर कूलम और ऑप्शन सी में आपका दिया ओम और ऑप्शन डी में आपका दिया एम्पियर। तो दोस्तों प्रतिरोध का जो ऐसे मात्रक होता है ना क्या होता है, ओम होता है, यानी कि यहाँ पे और ऑप्शन नंबर सी जो है ना बिल्कुल सही हो जाएगा। और दोस्तों ओम को जो है ना हम लोग इस तरह सूचित करते हैं, ओमेगा के द्वारा सूचित करते हैं ओम को, इसे आप लोग को साथ में याद रखना। ये भी प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट और काफी बार आपके मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में पूछा भी जा चुका है।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे चौबीस नंबर प्रश्न को ध्यानपूर्वक देखिएगा क्या करा है कि विद्युत धारा का एसआई मात्रक होता है। ऑप्शन ए में आपका दिया वोल्ट या फिर कूलम और ऑप्शन सी में आपका दिया ओम और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ एम्पियर। तो दोस्तों विद्युत धारा का जो ऐसा मात्रक होता है ना क्या होता है वही आप लोग को बतलाना है। तो दोस्तों विद्युत धारा का जो ऐसा मात्रक होता है ना क्या होता है, एम्पियर होता है, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पच्चीस नंबर प्रश्न क्या करा है कि विद्युत ऊर्जा का मात्रक है। मोस्ट इंपोर्टेंट ऑप्शन ए में आपका दिया जूल या फिर वोल्ट और ऑप्शन सी में आपका दिया सेकेंड या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों विद्युत ऊर्जा का जो ऐसे मात्रक होता है ना क्या होता है, जूल होता है, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए जो है ना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इसमें हम लोग जो है ना physics के सभी S.I यूनिट को देख चुके हैं, जितने भी सारे इंपॉर्टेंट S.I मात्रक बनते हैं ना सारे के सारे इंपॉर्टेंट 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट S.I यूनिट को देख चुके हैं। और दोस्तों आप लोग हमें कमेंट करके बताइएगा कि ये 25 प्रश्न में से पहले से आप लोग को कितना प्रश्न याद था, इसका जवाब जो है आप लोग को कमेंट करके बताना है। और दोस्तों साथ में ये भी बताना है कि S.I का फुल फॉर्म क्या होता है, इसका भी जवाब जो है ना आप लोग हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको नहीं भी पता है ना तो आप लोग कमेंट कीजिए, हम आपका जो है ना कमेंट का रिप्लाई कर देंगे। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे आज का होमवर्क प्रश्न जो है स्पेशली आपके लिए लिया गया है। देखिएगा क्या करा है कि पादप हार्मोन का उदाहरण है। ऑप्शन ए में आपका दिया पेप्सिन और ऑप्शन बी एड्रीनलिन और ऑप्शन सी में आपका दिया ऑक्सीजन और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ टेस्टोस्टेरोन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका भी जो है ना जवाब आप लोग को इसी वीडियो में कमेंट करके बताना है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हैं ना तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। और दोस्तों चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों में एक बार जरूर शेयर कीजिए, जितना भी आपका दोस्त यार इस बार मैट्रिक और परीक्षा देने वाले हैं ना सभी दोस्त यार में इस वीडियो को एक बार जरूर शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक देखने के लिए थैंक यू. फिर मिलते हैं जल्दी अगले वीडियो पे।